Namaskar Dosto, Vivek T.Hindi में आपका स्वागत है। मेरा नाम विवेक कुमार, मेरे पास है यहाँ पर रियलमी का लेटेस्ट डिवाइस Realme 9i और आज मैं बताऊंगा आपको इसके कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स और कुछ फीचर्स जो आपको शायद पता ना हो, और पता भी हो तो ये उनके लिए जो न्यू यूज़र होते हैं जिनको कॉन्टैक्ट नंबर सेव करना भी नहीं आता है या जिनको जानकारी नहीं होती है। तो सबसे पहले कॉन्टैक्ट नंबर सेव करने से ही स्टार्ट कर लेते हैं। आप डायल पैड खोलेंगे, यहाँ पर जो नंबर सेव करना है कोई सा भी नंबर यहाँ पर एंटर कर देंगे और सबसे ऊपर आ रहा है ऑप्शन क्रिएट न्यू कॉन्टैक्ट का, और ऐड टू कॉन्टैक्ट उनके लिए है कि आपका कोई नंबर ऑलरेडी सेव हो उसके कॉन्टैक्ट में या उसके नाम में आपको दूसरा नंबर सेव करना हो, और नए नंबर के लिए क्रिएट न्यू कॉन्टैक्ट और उसमें नाम उसका डालिए और नंबर आपका सेव हो जाएगा। साथ ही यहाँ पर ये सेटिंग्स आपको दी हुई हैं, कॉल आईडी सेव का ऑप्शन आपको यहाँ पर दिया हुआ है, ब्लॉक नंबर, अगर आपका कोई नंबर ब्लॉक हो गया है तो ये ब्लॉक नंबर में आप जाएँ, वहाँ से इसको रिमूव कर दें। साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन आपको यहाँ भी दिया हुआ है, ये देखिए ये है ब्लॉक नंबर, और यहाँ पर जो भी नंबर ब्लॉक होगा आपका दिखा देगा और आप उसको टैप करके वहाँ से अनब्लॉक भी कर सकते हैं। स्क्रीनशॉट लेने के लिए अगेन वॉल्यूम डाउन और पावर की जस्ट प्रेस और रिलीज, स्क्रीनशॉट आपका रेडी है यहाँ पर। और यहीं से आपका सेंड लिखा हुआ आ रहा है, यहीं से आपकी आप उसको आप भी सेंड भी कर सकते हैं। साथ ही टैप करके एडिट भी कर सकते हैं और वहाँ से सेव हो जाएगा। साथ ही ये है यहाँ पर क्विक पैनल इसका, और यहाँ पर रियलमी you आई आपको इसमें दिया हुआ है। तो Realme share, nearby share, eye comfort, dark mode, flight mode और आपका ऐप लॉक का भी ऑप्शन है यहाँ पर, स्क्रीन शॉट का ऑप्शन है, स्क्रीन रिकॉर्डिंग का ऑप्शन है, सुपर बैटरी सेवर का ऑप्शन आपको यहाँ पर दिया हुआ है। तो फीचर्स की यहाँ पर कोई कमी नहीं है, जो भी सारे फीचर्स रियलमी यू आई में आपको मिलते हैं वो सारे फीचर्स आपको यहाँ पर मिलेंगे, आप देख सकते हैं। और भी आगे फीचर्स हैं, डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन आपको यहाँ पर दिया हुआ है, और रियलमी शेयर का ऑप्शन तो यहाँ पर है ही आपका, और साथ ही फोकस मोड भी आपको यहाँ पर दिया हुआ है। मतलब फीचर्स के मामले में कोई कमी नहीं है, आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं। अब देखिए शेयर करने के ही कितने सारे ब्लूटूथ से शेयर कर सकते हैं, रियलमी से, रियलमी शेयर से शेयर कर सकते हैं, नियर बाई शेयर से शेयर कर सकते हैं। साथ ही सेटिंग में जाकर देखिए ये है पर्सनलाइज का ऑप्शन, आप यहाँ से अपना पूरा फ़ोन सेटअप कर सकते हैं, ऐप आइकॉन स्टाइल, और साथ ही ये ऐप काउंट है यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये पांच ऐप हो गए। यहाँ से आप ये छोटा भी कर सकते हैं, छः भी कर सकते हैं, और काउंटडाउन ये चार हो गए, पाँच हो गए। तो ये यहाँ पर आप कर सकते हैं ऐप लेआउट सेटअप। साथ ही यहाँ पर ये देखिए नोटिफिकेशन पैनल आपको दिख रहा है। अब यहाँ से आप जाएंगे नोटिफिकेशन पैनल में, तो इसका नोटिफिकेशन पैनल का जो ब्लू वाला पार्ट है उसका देखिए यहाँ पर इस तरह से आप इसको भी एडजस्ट कर सकते हैं। ये भी छोटे-छोटे फीचर्स यहाँ पर एडजस्टेबल हैं, आप देख सकते हैं। जैसा मैंने सेट कर दिया था वहाँ पर आपको दिखा रहा है। साथ ही यहाँ पर फ़ॉन्ट स्टाइल और फ़ॉन्ट साइज ये भी आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं, और थीम भी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं आप। देख लीजिए फ़ॉन्ट देख सकते हैं फ़ॉन्ट डार्क और लाइट यहाँ पर हो रहे हैं और ये फ़ॉन्ट साइज़ छोटा और बड़ा ये भी आपका ऑप्शन है। और यहाँ पर डिस्प्ले का ऑप्शन भी है, डिस्प्ले साइज़ को भी आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं यहीं से। तो एक ये पर्सनलाइज वाला ऑप्शन है, यहाँ पर सारे फीचर्स आपको मिल सकते मिल जा रहे हैं। देखिए अब यहाँ पर ये आइकॉन का साइज़ और ऐप नेम, मतलब आइकॉन का साइज़ अलग से छोटा बड़ा कर सकते हैं और जो आइकॉन के नीचे नेम होगा उसका, उसको आप अलग से छोटा बड़ा कर सकते हैं। अब देखिए ऐप की डिज़ाइन भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, आठ प्लस आइकॉन, देखिए ये मैं कर रहा हूँ इसको ओके। अब देखिए यहाँ पर आइकॉन का स्टाइल फर्स्ट और यहाँ पर सेकंड, थर्ड और फोर्थ, चार तरीके से आप चेंज कर सकते हैं आइकॉन का स्टाइल। तो जस्ट वन टैप और इतने सारे फीचर्स आपको यहाँ पर पर्सनलाइज में ही मिल जाएंगे। होम स्क्रीन है लॉक स्क्रीन, अगर आपको होम स्क्रीन मोड यहाँ से चेंज कर सकते हैं किस टाइप का चाहिए। साथ डिस्प्ले कीबोर्ड का ऑप्शन भी है। देखिए अगेन वही चीज़ आ गई यहाँ पर जो पर्सनलाइज में थी, फॉन्ट साइज और स्टाइल जो ऑलरेडी हम यहाँ पर बता सके हैं, बता चुके हैं सॉरी। अभी है यहाँ पर डिस्प्ले, अब इस फिलहाल लाइट मोड लगा हुआ है, यहाँ पर आप डार्क मोड अगर लगा देंगे तो, तो आपके पूरे फ़ोन का यूआई ब्लैक हो जाएगा। इससे आपकी बैटरी कम कंज्यूम होगी, साथ ही आपकी आई पर जब भी ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा। साथ ही यहाँ पर आई कंफर्ट भी है, यानी कि आई कंफर्ट आप ऑन कर देंगे तो ब्लू सॉरी येलो हो जाएगी आपकी स्क्रीन, येलो ब्लू लाइट वहाँ पर हटा दी जाएगी। इससे भी आपकी आईज पर ज़्यादा इफेक्ट, इफेक्ट नहीं पड़ेगा। अब बारी आती है फिंगरप्रिंट और फेस लॉक कैसे अनलॉक करें। तो यहाँ पर हम जाएंगे पासवर्ड एंड बायोमेट्रिक में। अब यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे फेड फिंगरप्रिंट और एड फेस, साथ ही ऐप लॉक का ऑप्शन भी है। यहाँ पर आपको प्राइवेट सेव भी है और किड्स स्पेस भी आपको यहाँ पर पासवर्ड एंड बायोमेट्रिक्स में मिल जाता है। तो पासवर्ड एंड बायोमेट्रिक में तीन चार चीज़ें हो चुकी हैं। साथ ही प्राइवेसी का ऑप्शन भी है, यहाँ पर भी आप देख पा रहे होंगे ऐप लॉक का ऑप्शन दिया हुआ है, हाइड ऐप यानी कि अपने ऐप आप हाइड कर सकते हैं। और प्राइवेट सेव भी आपको यहाँ पर दिया हुआ है, यानी कि आपका कोई ऐसा एप्लीकेशन या फ़ोटो जो आप किसी को ना दिखाना चाहते हैं वो यहाँ पर प्राइवेट सेव में आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। सिक्योरिटी की अगर बात करें तो यहाँ पर आपको फाइंड माई डिवाइस का ऑप्शन दिख जाएगा। यहाँ पर आप अपना अकाउंट आईडी लॉगिन कीजिए, अगर आपका फ़ोन कहीं खो जाता है तो आप उसको वहाँ से खोज सकते हैं। साथ ही यहाँ पर कुछ कन्वीनियंस टूल्स, नेविगेशन बटन यहाँ से चेंज कर सकते हैं आप। देख लीजिए, अगर आपको नीचे बटन ऑर्डर चेंज करना है तो आप जाएंगे नेविगेशन में और यहाँ से अपने जो बटन और टूल्स होंगे उनको आप चेंज कर सकते हैं, या ये स्वाइप वाले बटन भी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। उसके लिए आपको कन-, कन्वी-, कन्वीनियंस टूल्स में जाके नेविगेशन में जाना पड़ेगा। साथ ही यहाँ पर जेस्चर दिए हुए हैं कुछ, देखते हैं क्या क्या है। तो स्क्रीन ऑफ जेस्चर यहाँ पर आपको मिल जाता है और swipe down with three finger take screenshot, जो मैं आपको शुरू में बता चुका हूँ, थ्री फिंगर से स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। और टच एंड होल्ड थ्री फिंगर, इस टाइप से भी आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो ये थे कुछ जेस्चर। स्क्रीनशॉट, स्क्रीन रिकॉर्डिंग का ऑप्शन है, क्विक रिटर्न बबल का ऑप्शन है, स्मार्ट साइड बार का ऑप्शन है। स्मार्ट साइड बार आप ले सकते हैं, जो कि साइड से आप स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर कुछ मेन फंक्शन होते हैं वो स्मार्ट साइड बार में आपको मिल जाते हैं। देखिए ये यहाँ पर स्मार्ट साइड बार है, लेकिन अभी सेट नहीं है, इसलिए यहाँ पर ये अभी बाहर नहीं आ रहा है। स्प्लिट स्क्रीन का ऑप्शन आप देख पा रहे होंगे, थ्री फिंगर ऊपर करेंगे आप तो जो आप एप्लीकेशन यूज कर रहे होंगे वो ऊपर टॉप पर चला जाएगा और बाकी एरिया खाली हो जाएगा। देखिए एक और बार करके दिखाता हूँ। ये देखिए ये है स्प्लिट स्क्रीन, जो हम यूज कर रहे थे वो टॉप पर चला गया, बाकी स्क्रीन में आप कुछ भी और यूज कर सकते हैं। साथ ही डिजिटल वेलबिंग एक और अच्छा फीचर, डिजिटल वेलबिंग में आपका पूरा फ़ोन का बायोडेटा होता है, आपने कौन सा एप्लीकेशन कितनी देर यूज किया है उसकी आप टाइमिंग लगा सकते हैं, कितनी देर यूज़ करना है, कितने नोटिफिकेशन आए हैं। देखिए यहाँ पर ये सेटअप टाइमर, आप उसका टाइमर सेट कर सकते हैं कितनी देर तक ही यूज करना है, उसके बाद ऑटोमेटिक ये बंद हो जाएगा। तो डिजिटल वेलबिंग आपके सभी फ़ोनों में यहाँ पर आपको मिल जाता है। साथ ही ऐप मैनेजर है, स्टोरेज सिंपल है, स्टोरेज आप यहाँ चेक कर सकते हैं कितना स्टोरेज आपको मिला था, कितना यूज हो गया, कितना बचा है। एडिशनल सेटिंग में ओ टी जी, ओ टी जी कभी-कभी हम यूज़ करते हैं तो कभी-कभी ओ टी जी यहाँ पर आपके फ़ोन में दिखाता नहीं है, तो यहाँ से आप
एडिशनल सेटिंग में जाके ओटीजी कनेक्शन चालू कर दीजिए, आपका ओटीजी दिखाने लगेगा।
साथ ही दोस्तों रीसेट करने का ऑप्शन भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा। एयर डाटा आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप नेटवर्क सेटिंग रीसेट कर सकते हैं, सिस्टम सेटिंग रीसेट कर सकते हैं और array download app data reset कर सकते हैं और एरे ऑल डाटा यानी पूरा फ़ोन आप रीसेट यहाँ से कर सकते हैं। अब यहाँ पर यूज़र अकाउंट है, आपके जितने भी यूज़र अकाउंट होंगे वो यहाँ पर दिखा देगा, चाहे फेसबुक का हो, चाहे वो आपका गूगल का हो, स्नैपचैट का हो, जो भी अकाउंट होंगे सब यहाँ पर दिखा देगा। तो ये तो मेन फीचर्स जो मैंने आपको बताए, बाकी आपको और कोई फीचर समझ में नहीं आता हो, आप Realme 9i use कर रहे हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं और मैं आपको निश्चिंत रहिए बिल्कुल उसका आंसर दूंगा। तो ये थे हमारे Realme 9i के कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स या फीचर एक्सप्लेन। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। Have a nice day.